अर्वधा इस वक्त राम मैं हो चुकी है वहां महमानों का आना शुरू है ऐसे में यूपी सरकार के मंत्री भी देख रेक करने पहुंच रहे हैं यूपी के मंत्री सूर्परताब शाही ने बताया कि प्रार प्रतिष्ठा की तैयारियां पूरी हो चुकी है कुछ कमियां मंत्री सुर्परताब शाही हमें साथ मौजूद है अज वह भी आये हैं मौके पर मौजूद है क्या लगता है कि पूरी तरीके से तैयार हो गई है और जो थोड़ी बहुत बची हैं उन सब को पूरा किया रहा है और जो अंक बसा रहे है वह बाइस तारीक प्रांप्रतिष पर पढ़ारेंगे और सब्सक्राइब का जो सपना था संकल्प था वाज पूरा होने जा रहा है इसलिए सारे अजुद्यावाशी देशवासी उत्तरप्रतिशवासी सभी बहुत ही प्रसंद्व हैं और उमंग के साथ हैं आपने कई जगां पर आप अभी दिखा भी आपन देखें लगातार सफाइए की विवस्था की करही आ रही है लवग 5,000 ही हाँ पर हमारे सफाइए से वग यहां पर काम कर रहे हैं यहाँ पर लगवग 40,000 से ज्जादा लोगों के लिए रहने की व्रता बना करकर रखी है अभी हमारी टेंट सीटी 15,000 के करीब की बन चुकी है जिसके भीतर लोग निवास कर सकते हैं और 20,000 की टेंट सीटी की तैयार हो रही है जो 25 तारी को हमें उतलब्द हो जाएगी जिसके मार्जम से इतने भी श्रदालू डेश को कोने-कोने से आएंगे उनकी रौस्ता हो है भी से ज्यादा हमारे चिकत साले की बस्ता हम लोग कर रहे हैं जा जा सके हैं जा जा सके हैं नेघर वास्ति और और बाकी लोगों के शहयूग से यहां पर कुराई जा रही है कर रही है और कुछ नहीं राम का मंदिर पूरी विस्तार से बढ़ना हम 22 के बाद दर्शन करेंगे तो क्या लगता है पहले नहीं दर्शन कर सकते हैं और इसे लिए वो लड़ते लड़ते सुप्रीम कोड पहुंकते थे और कहते थे कि राम तो जो है वो एक कल्पना है एक कहा रही है और वो परिशान है कि जो हमको मौका मिला हम नहीं कर सके च्ट-पटाहट की बितर है बिल्कुल च्ट-पटाहट है उन्हीं लोगों ने यहां पर 1989 में तीस नौंबर दो तीस अक्टूबर दो नौंबर 1989 को उन लोगों ने जो रख्तर रंजित किया था इस अजुद्या को और सारी सर्जुनजी का पानी लाल हो गई थी और धर्ती लाल कर दिया था वो लुग क्या जुद्या के दरसंग कर पाएंगी मुझे बहुत अजीव इस्तितियों के जब कि जो आयोध्या है वो आज पूरी तरीके से त्यार है विपक्ष चाहे ना आए लेकिन सरकार अपनी तरफ से कोई कमी नहीं छोड़ेगी और इस पूरे आयोजन को और भवे बनाएगी क्या मैं परसंग पाद्या के साथ मैं विजय तरपाखी जेंबी नियूज